हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं dhanesh और स्वागत है आपका krishak india krishak bharat में। Doston aaj ke is video mein हम बात करेंगे कि हमारे मुर्गी के शरीर में या पैर में कहीं पर भी घाव हो जाता है तो हम उसका इलाज किस तरह से करेंगे, कौन सी दवा हमें उपयोग में लानी पड़ेगी। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जो भी किसान साथी murgi palan करते हैं उनको पता ही होगा कि मुर्गियों में चोट या तो घाव कितना परेशान करता है। साथियों, जब हम murgi palan का काम शुरू करते हैं तो 100, 200, 500 या 1000 या उससे भी ज़्यादा मुर्गियों से अपना काम शुरू करते हैं। तो जाहिर सी बात है, अगर उतना ज़्यादा संख्या है तो उनके बीच में लड़ाई भी होगी और लड़ाई होने के कारण चोट भी लगेगा, तो चोट लग जाता है। और अगर हम एग्रेसिव ब्रीड पालते हैं जैसे कि असील हो गया, तो ये ब्रीड तो लड़ते ही रहते हैं और इनको चोट और घाव बनते रहता है। इसलिए इनका दवाई भी हमें मालूम होना चाहिए ताकि वो घाव आगे न बढ़े और मुर्गियों को नुकसान न पहुंचाए। तो चलिए हम देख लेते हैं इसके लिए कौन-कौन सा दवाई हमें यूज करना चाहिए। दोस्तों, ऑइंटमेंट में हम पोविडोन आयोडीन ऑइंटमेंट का उपयोग कर सकते हैं। इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा है। जैसा भी घाव हो या चोट हो उसको बहुत ही जल्द यह ठीक कर देता है। लेकिन इसके साथ आपको एंटीबायोटिक भी देना पड़ेगा। एंटीबायोटिक में आप एमोक्सिसिलिन या टेट्रासाइक्लिन दोनों में से किसी एक का उपयोग कर सकते हैं। ये घाव को सूखने में मदद करते हैं। और आयुर्वेदिक मरहम में आप चारमील का उपयोग कर सकते हैं। चारमील प्लस के नाम से मरहम आता है, इसका उपयोग आप कर सकते हैं। स्किन से संबंधित कोई भी परेशानी हो, कोई भी बीमारी हो, दोस्तों अगर मुर्गी किसी चीज़ से कट जाती है या तो फिर लड़ाई के दौरान उसको नाखून लग जाता है या तो फिर अन्य कोई घाव जो स्किन में हो गया है, इन सब में चारमील प्लस बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होता है, बहुत ही अच्छा काम करता है। दोस्तों इसके अलावा हम अपने सेट पे अगर बिछावन की मात्रा कम करते हैं, यानी कि बिछावन पतला रखते हैं, तो उसमें बीट ज़्यादा हो जाने के कारण मुर्गियों के पैर के नीचे घाव हो जाता है। तो उस घाव में भी आप पोविडोन आयोडीन ऑइंटमेंट का उपयोग कर सकते हैं और चारमील प्लस का भी उपयोग आप कर सकते हैं। और साथ में आप एंटीबायोटिक भी दे दें तो यह ज़्यादा अच्छी तरह से काम करता है। दोस्तों यही आज का एक छोटा सा वीडियो था और मैंने सोचा कि किसान साथियों के लिए यह भी लाभदायक हो सकता है, इसलिए मैंने इस वीडियो को बनाया। और इसी तरह से पोल्ट्री फार्मिंग से रिलेटेड कोई भी बीमारी हो, कोई भी दवाई हो, उसके ऊपर हम वीडियो बनाते रहते हैं। और अगर आप भी पोल्ट्री फार्मिंग में इंटरेस्ट रखते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आप हमसे जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों ठीक है, आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अगर अच्छा नहीं लगा तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।